इंडिया में ओटीटी की दुनिया को स्पेशल बनाने वाले चार पांच शोज हैं जिनका नाम आप कभी नहीं भूल सकते। उनमें से सबसे बेस्ट वाली कैटेगरी में special ops का जिक्र ना हो, ऐसा बॉस हो नहीं सकता। एक पावरफुल सोचा समझा खतरनाक इंडियन शो जो टेररिज्म जैसे घटिया सोशल इशू को जोरदार तमाचा मार देता है। प्लस बॉलीवुड में सबसे underrated actor mister K K Menon का प्रेजेंट होना इंडियन ऑडियंस के लिए कितना बड़ा गिफ्ट है, इस बात का एहसास भी कराता है। Special ops वाले हिम्मत सिंह कौन है और ये क्या क्या कर सकते हैं, हमने सीजन वन में देख लिया था। बट हिम्मत सिंह हिम्मत सिंह बने कैसे, ये किस्सा भी बड़ा मजेदार है जिसको special ops 1.5 की शक्ल देकर मार्केट में रिलीज कर दिया गया है। कहानी उस वक्त की है जब बड़े बड़े इंडियन ऑफिसर्स हनी ट्रैप का शिकार हो गए थे। मतलब एक सुंदर हसीना खूबसूरती का जाल बिछाकर सीक्रेट इन्फॉर्मेशन नाक के नीचे से चुरा ले जाती थी। बट इतना ही नहीं, ये सारे के सारे ऑफिसर्स कुछ टाइम बाद जिंदा ही नहीं बचे। देश बदल गए, केस बदल गए, लेकिन इन सब की मौत अननेचुरल तरीकों से होती चली गई। ब्लैकमेल या सुसाइड कुछ भी हो सकता है। अब आग इतनी भयानक लगी है तो फायर डिपार्टमेंट के सबसे होशियार अफसर को बुलाना ही पड़ेगा। बस हिम्मत सिंह को केस की जिम्मेदारी दी जाती है एंड इन ऑफिसर्स की मौत को रोकना प्लस चोरी हुई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को मार्केट में बाहर न जाने देना इनका मिशन बन जाता है। कुछ टाइम बाद एक चेहरा सामने आता है जिसके पास इस केस से जुड़े सभी सवालों के जवाब मौजूद हैं। एंड इंटरेस्टिंग चीज ये दैट हिम्मत सिंह इस बंदे को काफी अच्छे से जानते पहचानते हैं। देखो बॉस, शो बनाया गया है एकदम सुपर फास्ट स्टाइल में। सिर्फ चार एपिसोड्स हैं जो भागते हैं बिल्कुल खरगोश की तरह। आंखें झपकाने का भी टाइम नहीं मिलता, इधर आंख बंद हुई उधर कुछ इंपॉर्टेंट मिस हो जाएगा। कहानी को इंटरेस्टिंग बनाते हैं कुछ नए कैरेक्टर्स जो पिछले सीजन में गायब थे एंड इस बार प्रकट हो गए हैं। स्पेशली जो विलन वाली कैटेगरी है उसमें तेज दिमाग के साथ खूबसूरत चेहरों का इस्तेमाल करना, ये चीज अलग लेवल पे हिट करती है। लड़की का चक्कर बाबू भैया, वो वार्निंग सच में बदल गई है। नजर हटी दुर्घटना घटी, डेंजर सावधान। सबसे मजेदार चीज ये है कि हर एपिसोड में आपको हिम्मत सिंह से जुड़े अलग अलग किस्से सुनने को मिलते हैं। मतलब शो एक है लेकिन कहानियां बहुत सारी हैं जिनको बड़े मजाकिया तरीके से प्रेजेंट किया गया है और बड़ी सफाई से एक दूसरे से ऐसे जोड़ा गया है जिससे मेन कहानी बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होती। neeraj pandey इतने चालाक डायरेक्टर हैं कि ये कब आपके दिमाग से खेल जाएंगे आपको खबर तक नहीं होगी। इसीलिए हर एपिसोड शो का ऐसी जगह पे खत्म किया जाता है जहां दिमाग का झोपड़ा हो जाता है। एक ऐसा छुपा हुआ सरप्राइज भी बाहर आता है जिसपे सीजन वन में बिल्कुल पर्दा डाल दिया गया था एंड हम एज ऑडियंस इस सच को पकड़ने में पूरी तरह चूक गए थे। दिमाग घूम जाएगा आपका। और भैया विलन वाला मेन कैरेक्टर आदिल खान, इस बंदे की आवाज ही काफी है रात में सोते हुए इंसान का सुख चैन सब कुछ छीनने के लिए। What a performance. Kay kay Menon के सामने खड़े होना, वो भी इस कॉन्फिडेंस के साथ कि हीरो विलन से कमजोर दिखने लग जाए, ये हर किसी के बस की बात नहीं है। एक्टिंग चाहिए कमाल की लोगों के दिल दिमाग में डर भरने के लिए। बट देखो इतनी अच्छाइयों के बाद कुछ खामियां भी हैं, वो भी फटाफट सुन लो। एक तो इस वाले शो को सीजन वन से बिल्कुल कंपेयर मत करना। वहां लंबे लंबे आठ एपिसोड्स थे, सब कुछ एकदम छोटी छोटी डिटेल्स के साथ प्रेजेंट किया गया था, पूरी कंप्लीट कहानी दिखाई गई थी फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड। लेकिन special ops 1.5 डिटेलिंग के मामले में काफी वीक है। किस्से कहानियां सिर्फ ऊपर ऊपर से जितना जरूरी है उतना दिखा के बाकी चीजें ऑडियंस के ऊपर छोड़ दी जाती हैं। आप दिमाग लगाओ एंड पूरा करो। एक गड़बड़ ये भी है दैट इस सीजन में बातें ज्यादा हैं लेकिन ढिशुम ढिशुम थोड़ा कम। लंबे लंबे डायलॉग्स वाली कन्वर्सेशंस हैं बट एक्शन के नाम पे चार पांच गोलियों वाले सीन्स मिलेंगे बस। अरे उनकी तारीफ करना तो मैं भूल ही गई जिन्होंने special ops को असल मायने में स्पेशल बनाया है। Kay Kay Menon the real actor, ये हिम्मत सिंह के कैरेक्टर को मनगढ़ंत से असली बनाने में लगे हुए हैं। एक तो इनका ट्रांसफॉर्मेशन, जवानी के दिनों में वापस लौटना विद सेम एटीट्यूड एंड ज्यादा एनर्जी, किसी भी एक्टर के लिए बहुत मुश्किल होगा, बट kay kay menon एकदम ब्रेड पे बटर की तरह पूरे सीजन को और भी ज्यादा टेस्टी बना देते हैं। मतलब कोई भी सीन हो, फनी, इमोशनल, टेंशन, गुस्से वाला, डर या फिर सरकाजम, के के सर के लिए सब कुछ बाएं हाथ का खेल है। एक एक सेकंड में ये बंदा दस दस एक्सप्रेशन बदलता है। सल्यूट है सर आपके टैलेंट को। तो यार मेरी तरफ से special ops 1.5 the Himmat story को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स। एक स्टार पब्लिक का कीमती टाइम बिल्कुल भी बर्बाद न करने वाले तेज सुपरफास्ट स्क्रीन प्ले के लिए। एक स्टार कहानी को छोटे छोटे मजेदार किस्सों में तोड़कर एंड में सब कुछ एक दूसरे से कनेक्ट करने वाले शातिर चालाक डायरेक्शन के लिए। एक star Kay Kay Menon as hero and Adil Khan as villain, इन दोनों की जबरदस्त परफॉर्मेंस के लिए मुकाबला एकदम टक्कर का होगा। प्लस हाफ स्टार छोटे छोटे रोल्स में कास्ट किए गए बड़े बड़े टैलेंटेड एक्टर्स के इंटेलिजेंट तरीके से लिखे गए कैरेक्टर्स के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा ज्यादा फोकस डायलॉग्स पे डालकर एक्शन सीन्स को गायब करने वाले अनएक्सपेक्टेड आइडिया के लिए, और हाफ स्टार डिटेल्स को इग्नोर मार के सब कुछ ऊपर ऊपर से प्रेजेंट करना जिसकी वजह से वो कनेक्शन फील नहीं हो पाता जो सीजन वन के साथ हुआ था। अभी बारी आपकी है, शो देख लिया तो नीचे कमेंट्स में अपना review शेयर जरूर करना। नहीं देखा तो क्यों भाई, आगे देखने का कोई प्लान है भी या नहीं, फटाफट लिख के बता दो। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.